नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, second law of thermodynamics और entropy के रिगार्डिंग जो भी फॉर्मूलाज है वो यहाँ पर हम लोग लिखे हैं। हर एक फार्मूला को धीरे-धीरे डिस्कस करते हुए चलते हैं ना, उनमें क्या-क्या टर्म्स है, नोटेशन का क्या मतलब है, उन सबको देखते हुए आगे चलेंगे। और जो हमारा फॉर्मूलाज का प्लेलिस्ट है उसका ये वीडियो नंबर टू है। इसके पहले हम लोगों ने फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics के रिगार्डिंग देखा था टोटल फॉर्मूलाज, तो उस वीडियो का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख पाएंगे। तो चलिए, जो सबसे पहला जो हम लोगों ने फॉर्मूला लिखा है वो इफिशियंसी लिखा है हीट इंजन का। चूँकि जो हमारा second law of Thermodynamics है, या यूँ कहिए जो entropy है, ओके, इसमें सबसे पहले हीट इंजन और कार्नॉट्स हीट इंजन ही देखने को मिलता है। तो बेसिकली जो हीट इंजन है इसका जो एफिशिएंसी होता है, जिसको हम लोग ईटा से डोनेट करते हैं, वो होता है आपका work done divided by heat absorbed. मतलब वर्किंग सबस्टेंस जो वर्क डन की और सोर्स से जो हीट अब्जॉर्ब्ड की उसके बीच का रेशियो होता है, मतलब W by Q one. Okay, इसको इस ऐसे देख सकते हैं इस प्रकार से। मान लेते हैं कि ये वर्किंग सबस्टेंस है, ये सोर्स है टी वन टेम्परेचर पर, ये इससे Q one amount of heat ली और इसको Q two amount of heat reject कर दी, और जो वर्क डन की वो Q one minus Q two हुआ। ठीक है, तो वर्क डन की जगह Q one minus Q two रख दे और amount of heat Q one रखे, तो देखिए एफिशिएंसी क्या मिलेगा, one minus Q two by Q one. Okay, एक और चीज़ कि देखिए ये जो Q two by Q one है ना, Q two by Q one है, ये T two by T one से इक्वल होता है। अब क्यों होता है ये हम लोगों ने एक वीडियो में डिस्कस किया है, ओके, तो उतना डिप जाएंगे नहीं हम लोग, ठीक है, क्योंकि बेसिकली फॉर्मूलाज डिस्कस कर रहे हैं, है ना। और यहाँ एक चीज़ ध्यान रखिएगा, क्यू टू हमेशा क्यू वन से कम होता है। कहने का मतलब है कि अमाउंट ऑफ हीट जो सिंक को रिजेक्ट किया जाएगा, ओके, वो हमेशा कम होगा अमाउंट ऑफ हीट जो वो अब्जॉर्ब कर रहा है। ठीक है, अब बात करते हैं efficiency of Carnot's heat engine की। सेम फॉर्मूला है, eta is equal to one minus Q two by Q one और one minus T two by T one भी लिख सकते हो आप। बस इसमें एक चीज़ जो है आप ऑब्जर्व करोगे, है ना, जिसको आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें ना एसर्शंस के फॉर्म में पूछ देता है रीजनिंग वगैरह में, ठीक है, कि जो ईटा है वो सोर्स और सिंक के बीच का जो टेम्परेचर डिफरेंस है ना उस पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब इन दोनों के बीच टेम्परेचर का डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा कार्नॉट्स हीट इंजन का एफिशिएंसी होगा। जो दो हम लोग यहाँ पे एक्सप्रेशंस लिखे हैं इसके अकॉर्डिंग ये कह सकते हैं कि ईटा जो है ना ये एक्चुअली सोर्स और सिंक के टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, है ना, वर्किंग सबस्टेंस के नेचर पर वो ज़्यादा डिपेंड नहीं करती है। आगे बढ़ते हैं, entropy में चलते हैं। चेंज इन entropy का एक यहाँ एक छोटा सा एक्सप्रेशन देखते हैं। देखिए चेंज इन entropy का मतलब क्या है ना, हमें पता है entropy क्या है, एक प्रकार का थर्मोडायनेमिक वेरिएबल है कह सकते हैं। जैसे इंटरनल एनर्जी है वैसे entropy भी है।
है ना। इंटरनल एनर्जी क्या है, स्टेट फंक्शन है, उसी प्रकार entropy भी स्टेट फंक्शन है, वो इनिशियल और फाइनल स्टेट पर डिपेंड करती है। तो entropy जो चेंज हो रहा है उसको ds से रिप्रेजेंट करके हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, integral over A to B d Q by T is equal to, है ना, initial state to final state d Q by T, ऐसे लिख सक-, लिख सकते हैं। ओके, है ना। अब देखिए डी क्यू जो है, है ना, according to first law of thermodynamics D Q को हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो डी क्यू है इसको क्या लिख सकते हैं, D U plus P D V लिख सकते हैं। तो डी क्यू के जगह पर आप ऐसे लिख करके इस प्रकार से भी चेंज इन entropy का फॉर्मूला पता कर सकते हैं ना, क्योंकि अलग-अलग तरीके से, है ना, फॉर्मूलाज को यूज करना सीखना होगा हम लोगों को, ठीक है। तो चेंज इन entropy को इस प्रकार से लिख सकते हो अलग-अलग तरीके से। Okay, now second law in terms of entropy, entropy के टर्म्स में ये है D Q is equal to T D S, इसको ध्यान रखना है। यहाँ डी क्यू क्या है, amount of heat given, T क्या है टेम्परेचर, और डी एस क्या है चेंज इन entropy. देखिए फिफ्थ में जो हम लोग लिखे हैं फॉर्मूला, ये, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे क्या होता है ना, बहुत सारा इक्वेशन सॉल्व करने को देता है। Del S greater than equal to zero, कहने का अर्थ ये है कि जो डेल एस है ना वो जीरो से इक्वल है और डेल एस जो है ये ग्रेटर है जीरो से। अगर आपका प्रोसेस रिवर्सेबल है तो इस केस में entropy कांस्टेंट रहता है, अनचेंज रहता है, है ना, मतलब चेंज इन entropy जीरो से इक्वल होगा। और अगर प्रोसेस इरिवर्सिबल है तो इस केस में क्या होता है कि जो entropy है ना वो इंक्रीज करता है, बढ़ता है। ओके, इसके वजह से जो चेंज इन entropy है वो जीरो से ग्रेटर होता है। ओके, देखिए ऐसे एक ओवरऑल सिस्टम है, उस ओवरऑल सिस्टम का entropy कभी घटता नहीं है, बढ़ता ही है, ठीक है, अगर है ना बेसिकली कहें ऐसा तो, है ना, लेकिन उसके अंदर का जो कंपोनेंट्स है उसमें हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि ये entropy डिक्रीज किया, इंक्रीज किया, उस प्रकार से थिंग्स कहा जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे है coefficient of performance of refrigerator. आपको पता ही है रेफ्रिजरेटर क्या है, रिवर्स कार्नॉट्स हीट इंजन है, मतलब वो सिंक से ही हीट ऑब्जॉर्ब करता है और एक greater amount of heat reject करता है, किसको, सोर्स को, है ना। तो उसके लिए हम लोग कॉफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस पता करते हैं रेफ्रिजरेटर के लिए, और कॉफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस जितना ज़्यादा होगा, है ना, रेफ्रिजरेटर, है ना, उतना अच्छा होगा, है ना, उतना कम काम करना पड़ेगा रेफ्रिजरेटर को। ओके, यहाँ देखिए जो कॉफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस है बीटा, बीटा से डिनोट करते हैं, वो इक्वल होता है क्यू टू बाई डब्ल्यू से। क्यू टू क्या है, अमाउंट ऑफ हीट जो वो सिंक से, है ना, आ, लेगी, ठीक है। देखिए ये सिंक है, सिंक से क्या करेगी, Q two amount of heat लेगी और एक ग्रेटर अमाउंट ऑफ हीट जो है क्यू वन रिजेक्ट करेगी और बाहर से उसको कुछ वर्क डन मिल रहा होगा, ठीक है ना। तो देखिए क्यू टू और डब्ल्यू की जगह Q one minus Q two रख दिया है एंड सब्सटीट्यूट करके इस प्रकार से एक इक्वेशन मिला। अब चूंकि हमें क्या पता है, कि जो Q2 two by Q one है ये actually T two by T one से इक्वल है, तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं Q one by Q two is equal to T one by T two, वो चीज़ यहाँ सब्सटीट्यूट करके इस प्रकार से जो है फॉर्मूला निकालें, ठीक है, है ना। अब यहाँ पर थोड़ा देखिएगा, बीटा क्या है, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वर्क डन पर। मतलब ये है मेरे प्यारे व्यूअर्स कि अगर बीटा मतलब कॉफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस अगर रेफ्रिजरेटर का ज़्यादा है तो उसको कम काम करना पड़ेगा, ओके, लेकिन अगर कॉफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस कम है तो उसको ज़्यादा कार्य करना पड़ेगा, ओके। तो ये सारी चीज़ें आप समझ पा रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं, देखिए कार्नॉट्स थ्योरम जो है हमें एक, अ, पॉइंट देता है। क्या पॉइंट देता है भैया? ये पॉइंट देता है कि दो सेम टेम्परेचर्स के बीच अगर एक रिवर्सिबल इंजन कार्य कर रही है और एक इरिवर्सिबल इंजन कार्य कर रही है, दो सेम टेम्परेचर्स के बीच, तो उस स्थिति में जो रिवर्सिबल इंजन होता है उसका एफिशिएंसी ज़्यादा होता है as compare to irreversible engine. लेकिन वही मेरे प्यारे व्यूअर्स, अगर दोनों ही इंजन रिवर्सिबल हो तो एफिशिएंसी इक्वल होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ हम लोग लिखे हैं change of entropy in reversible process. देखो इसको क्यों लिखे, basically change change of entropy जो है रिवर्सिबल प्रोसेस में वो del S is equal to zero होता है, ठीक है, हम लोग को पता है। लेकिन है ना, इसी को अलग-अलग तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है, तो आप कंफ्यूज ना करें, इसलिए ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ लिखें। अब चलते हैं आगे, हमारा जो नाइन्थ वाला है यहाँ लिखे हैं, देखिएगा entropy of a perfect gas. Perfect gas अर्थात आइडियल गैस, आइडियल गैस का entropy, entropy change S two minus S one is equal to C V log E P two by P one plus C V log E V two by V one. Okay, अब इसी को जो है हम लोग, आ, इसी इक्वेशन को इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, अगर प्रेशर इक्वल हो, वॉल्यूम इक्वल हो, टेम्परेचर इक्वल हो, है ना, आप देख लीजिएगा, ठीक है। चलते हैं आगे, देखिए entropy का स्टैटिस्टिकल डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हमें जो है एक इक्वेशन मिलता है S is equal to K log E W, अर्थात इससे ये पता, पता चलता है कि S जो है W पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। W क्या है भैया? Thermodynamic प्रोबेबिलिटी, ओके। और ये जो thermodynamic प्रोबेबिलिटी जितना ज़्यादा होता है, जितना ज़्यादा उतना ही डिसऑर्डर होता है। अब डिसऑर्डर बढ़ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है entropy भी बढ़ेगा, ओके। पर के यहाँ क्या है? बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, जिसका वैल्यू इतना होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, एडिटिव नेचर ऑफ entropy है। देखिए entropy जो है ना, ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, एक्सटेंसिव पैरामीटर होता है। जैसे मान लीजिए कि ये कोई एक सिस्टम है, ओके, ये खुद में चार सिस्टम्स कंसिस्ट कर रहा है। एक का entropy एस वन है, दूसरे का एस टू है, तीसरे का एस थ्री है और चौथे का एस फोर है। तो इस पूरे सिस्टम का जो entropy होगा ना, वो इन इंडिविजुअल सिस्टम्स के entropy के सम से इक्वल होगा, ओके। इसको क्या कहते हैं? एडिटिव नेचर ऑफ entropy, अर्थात एक्सटेंसिव पैरामीटर, ओके। इस तरह का थिंग्स भी देता है, एग्जाम्स में। थर्ड लॉ ऑफ Thermodynamics क्या कहता है, at absolute zero entropy is zero, ये कहता है, ठीक है। चलते हैं आगे, देखिए थर्टींथ जो पॉइंट है, एक प्रकार से पॉइंट बना के लिखे हम लोग कि change in entropy of the whole system during Carnot cycle is zero. Carnot cycle के केस में जो होल सिस्टम में जो चेंज इन Entropy होता है वो जीरो से इक्वल होता है। ओके, यहाँ टी एस डायग्राम के बारे में बताया गया है। टेम्परेचर Entropy डायग्राम में जो इफिशियंसी हम लोग, अ, डिराइव करके निकालते हैं वो सेम आता है जो हम लोग को पीवी डायग्राम में मिला था, है ना। ये सारी चीज़ें तो डिस्कस की हुई है। अब यहाँ ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, देखिए क्या कह रहा है कि इक्विलिब्रियम स्टेट अगर कहीं पर है तो इक्विलिब्रियम स्टेट में जो आपका थर्मोडायनामिक प्रोबेबिलिटी होता है ना वो मैक्सिमम होता है। अब एस जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किस पे, डब्ल्यू पे। अब यही मैक्सिमम है तो ऑब्वियस सी बात है ये भी मैक्सिमम हो जाएगा, तो Entropy भी मैक्सिमम हो जाएगा, है ना। अब Entropy मैक्सिमम हो गया इक्विलिब्रियम स्टेट में, मतलब है कि अब Entropy चेंज नहीं होगा, चेंज इन Entropy जीरो से इक्वल होगा। अब आखिरी जो सिक्सटीन, अ, नंबर में जो फॉर्मूला लिखे हैं हम लोग वो क्या है, work done in a reversible process. Reversible process में जो वर्क डन होता है वो आपको कुछ इस प्रकार से निकाला जाता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या देखें, Entropy और second law of Thermodynamics का कंबाइंड फॉर्मूलाज, ये वीडियो नंबर टू था। इसके बाद हम लोग, अ, मैक्सवेल्स इक्वेशंस में जाएँगे, है ना, अ, रियल गैसेस में जाएँगे, थर्मोडायनेमिक पोटेंशियल्स में जाएँगे, ओके, डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स का जो फॉर्मूलाज है उसको डिस्कस करेंगे। होप ये जो वीडियो है आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा।